Hello friends, welcome back to my channel. This is Muskan Naragwani और आज हम पढ़ेंगे CBSE class 10th science की किताब का चैप्टर नंबर 6 जो है Life Processes. तो Life Processes में लाइफ से क्या समझ आता है? लाइफ यानी कि ज़िंदगी। अब कोई चीज़ ज़िंदा है कि नहीं इसका पता कैसे चलता है? मे बी उसके मूवमेंट से। अब कोई चीज़ मूव कर रही है कि नहीं उसको देख के हम पता लगाते हैं कि क्या वो ज़िंदा है या नहीं। अब उसके अलावा क्या चीज़ें हो सकती हैं, जैसे कि ब्रीदिंग। जैसे कि कोई इंसान है या कोई जानवर है, अगर वो मूव कर रहा है तो हम कह सकते हैं कि हाँ वो ज़िंदा है। लेकिन अगर वही जानवर या इंसान सो गया तो हम उसे क्या कहेंगे कि वो मर गया है? बिल्कुल नहीं, हम ये कहेंगे कि वो ब्रीथ कर रहा है यानी कि वो ज़िंदा है। लेकिन जब बात आती है प्लांट्स के केस में, प्लांट्स जो हैं वो ऐसा कोई सिग्निफिकेंट मूवमेंट दिखाते नहीं हैं और ब्रीदिंग भी उनकी नोटिसेबल नहीं होती है। तो क्या जो प्लांट्स हैं वो नॉन लिविंग है? नहीं, क्योंकि वो एक और चीज़ दिखाते हैं जिसे हम कहते हैं ग्रोथ। ओवर the years जो प्लांट है, जो अगर हम छोटा सा सीडलिंग लगाएंगे तो वो एक बड़ा प्लांट होते होते एक ट्री में डेवलप हो जाता है। तो इसलिए हम कहते हैं जो प्लांट्स हैं वो ग्रोथ करते हैं। ग्रोथ कैसे करते हैं? उनके पास फोटोसिंथेसिस करते हैं वो लोग, जिससे वो अपना खाना बनाते हैं और फिर उनके अंदर जो है नए नए मॉलिक्यूल्स डेवलप होते हैं और फिर उससे वो ग्रोथ करते हैं। तो ये हो गया ग्रोथ का। लेकिन इन सब चीज़ों में कुछ ना कुछ एक्सेप्शंस भी हैं। जैसे कि अगर हम मूवमेंट की बात करें तो फ़ैन है, फ़ैन चल रहा है तो वो भी तो मूवमेंट कर रहा है, तो क्या वो भी अलाइव है? नहीं। ब्रीदिंग, अगर इंसान ने अपनी सांस रोक ली, अगर वो सांस रोक लेता है कुछ सेकंड्स के लिए, सांस नहीं ले रहा है, तो क्या वो डेथ हो गया, डाई हो गया, वो मर गया? नहीं। प्लांट्स के केस में भी मूवमेंट और ब्रीदिंग इतना सिग्निफिकेंटली दिखाई नहीं देता है। अगर ग्रोथ की बात की जाए तो जो सैंड ड्यून्स होते हैं ये भी तो बढ़ते जाते हैं। अगर आप देखेंगे तो ये भी अपनी जगह बदलते हैं और इनकी जो हाइट है, जो इनका ग्रोथ है वो भी होता है। कभी अगर आप देखेंगे तो सैंड ड्यून्स कभी आपको इधर दिखेंगे, पर ओवर the years अगर उस पर और ज़्यादा सैंड आ गई तो उसकी भी ग्रोथ होना पॉसिबल है। तो क्या ये भी अलाइव है? नहीं। अब अगर हम बात की जाए ऐसी एक चीज़ जिससे हम पता लगा सकते हैं कि क्या जो चीज़ है हमारे सामने वो अलाइव है कि डेथ, उसमें एक इम्पॉर्टेंट फैक्टर आ जाता है, वो है मूवमेंट ऑफ मॉलिक्यूल्स।
मॉलिक्यूल्स मतलब बहुत ही छोटे छोटे कण जो एटम से मिलके बनते हैं, उनका मूवमेंट जो हमारी बॉडी होती है, चाहे एनिमल्स की बॉडी होती है, चाहे प्लांट्स की बॉडी होती है, सब में ये छोटे छोटे मॉलिक्यूल्स जो हैं वो मूवमेंट दिखाते हैं और ये एक बहुत बड़ा सबूत होता है लाइफ का। ऑलराइट, तो इससे पता चलता है कि एक अलाइव इंडिविजुअल में कितने सारे प्रोसेसेस होते हैं और ये प्रोसेस की ज़रूरत क्यों पड़ती है। वो इसीलिए क्योंकि इन सब प्रोसेसेस के थ्रू ही जो लाइफ है वो सस्टेन हो सकती है। अगर कोई लाइफ ग्रो नहीं करेगी तो वो उस जगह पे स्टेबल सस्टेनेबल तरीके से नहीं रह सकती। वो ब्रीथ नहीं करेगी तो उसके अंदर ऑक्सीजन नहीं जाएगा, जिससे उसके आगे के मेटाबॉलिक प्रोसेसेस नहीं हो पाएंगे। तो ये सब जो भी चीज़ें हैं they are very important for the maintenance of the organism. अब इससे हमें एक और टर्म मिला, maintenance function. Maintenance function is very important, जो कि हमारा ये पता करता है कि जो लाइफ है वो सस्टेन रह पाए। अब अगर आप देखेंगे तो कोई भी ऑर्गेनिज्म जो है उसमें ब्रेकिंग डाउन होती रहती है, कोई भी ऑर्गेनिज्म जो है उसमें सेल्स मरते रहते हैं, तो उसकी जगह नए सेल्स की भी तो ज़रूरत होती है, उसको कहते हैं मेंटेनेंस फंक्शन। अगर जैसे कि अगर आप सोसाइटी में रहते हैं तो आप मेंटेनेंस बिल भी देते होंगे, या अगर आपका खुद का घर है तो कुछ ना कुछ चीज़ें टूटती रहती हैं और उसकी जगह नई चीज़ें लानी पड़ती हैं, तो उसको हम कहते हैं कि एक तरह से मेंटेनेंस करना। तो मेंटेनेंस फंक्शन का यही मतलब है कि हमारी बॉडी में जो चीज़ें हैं, जो सेल्स हैं, वो कंटिन्यूसली डेथ होती रहती है उनकी, वो कंटिन्यूसली मरते रहते हैं और उनकी जगह दूसरे सेल्स आते रहते हैं, उसी को कहते हैं मेंटेनेंस फंक्शन। अब आपके एक और पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है कि जब बात करते हैं वायरस की, तो वायरस के केस में कि वायरस अलाइव है कि नहीं है, इसमें बहुत ज़्यादा डिबेट का क्वेश्चन है, क्योंकि अगर वायरस किसी नॉन लिविंग सरफेस के ऊपर पड़ा है तो वो बिल्कुल as a non living thing ही काम करता है, ना ये रिप्रोड्यूस करता है, ना ये किसी तरह का मूवमेंट दिखाता है, इसमें किसी भी तरह का कोई भी फंक्शन नहीं होता है। पर जैसे ही ये किसी लिविंग मशीनरी के अंदर चला जाता है, वैसे ही ये जो है वो रिप्रोड्यूस करने लगता है, और ना ही सिर्फ रिप्रोड्यूस करने लगता है बल्कि उस लिविंग मशीनरी को बहुत ज़्यादा हार्म भी पहुंचाने लगता है, उसकी मशीनरी को ब्रेक डाउन करने लगता है और अपना सर्वाइवल रेट आगे बढ़ाने लगता है थ्रू रिप्रोडक्शन।
तो वायरस अलाइव है कि नहीं, ये काफ़ी डिबेट का जो है टॉपिक है, लेकिन अगर हम देखें तो हम ये कह सकते हैं कि किसी भी लिविंग मशीनरी के अंदर जो वायरस है वो एक लिविंग बीइंग की तरह ही जो है वो काम करता है। अब वापस आते हैं मेंटेनेंस फंक्शन पे। तो मेंटेनेंस फंक्शन के ऊपर बहुत बड़ा आपका पैराग्राफ है जिसका टॉपिक है कि what are life processes, क्योंकि आखिर लाइफ प्रोसेसेस का सबसे बड़ा पार्ट जो है वो है मेंटेनेंस फंक्शन ही। तो आइए जानते हैं कि उस पार्ट में एक्चुअली ऑथर कहना क्या चाहता है। तो अब हम बात करते हैं what are life processes. तो जैसे ही लाइफ प्रोसेसेस के बारे में आता है, हमारे दिमाग में सबसे पहली चीज़ आनी चाहिए मेंटेनेंस फंक्शन। Life processes से हमारे दिमाग में आया मेंटेनेंस फंक्शन। ये टोटल फ्लो चार्ट की तरह मैं आपको पढ़ाऊंगी जिससे आपको सब कुछ याद भी हो जाएगा। बहुत बड़ा पैराग्राफ है और इसमें से क्वेश्चंस आ भी सकते हैं, तो अगर वो पूरा पैराग्राफ आपके टिप्स पे होगा तो आप इजीली वो क्वेश्चंस कर पाओगे। तो इसे फ्लो चार्ट की तरह पढ़ा रही हूँ तो वैसे ही पढ़िएगा, ठीक है। तो लाइफ प्रोसेसेस से सबसे पहले हमारे दिमाग में आया मेंटेनेंस फंक्शन। मेंटेनेंस फंक्शन के बारे में मैंने क्या बताया था? मेंटेनेंस फंक्शन वो सारे प्रोसेसेस होते हैं जिससे कि जो हमारी बॉडी में ब्रेकिंग डाउन होती है, जो भी सेल्स की डेथ होती रहती है, उनकी जगह नए सेल्स आते रहते हैं, उसे रिपेयर करते रहते हैं। और अगर ग्रोथ की बात है, हम जो है ऑर्गेनिज्म को एक प्रॉपर ग्रोथ भी होती रहती है उसकी ओवर the years, तो उस चीज़ को भी मेंटेन करते रहते हैं ये मेंटेनेंस फंक्शन। तो लाइफ प्रोसेसेस क्या है? वो सारे प्रोसेसेस जिससे उस ऑर्गेनिज्म का मेंटेनेंस जॉब कंप्लीट होता रहे, उसे कहते हैं लाइफ प्रोसेसेस। अब ये मेंटेनेंस फंक्शन करने के लिए हमें एनर्जी चाहिए होती है, और एनर्जी हमें किस फॉर्म में चाहिए मिलती है? From the outside external environment से मिलती है, in the form of food. हमें क्या चाहिए होता है? रिक्वायर्ड एनर्जी, और ये एनर्जी हमें एक्सटर्नल एनवायरनमेंट से मिलती है in the form of food. Okay, अब ये जो फूड है ये एक्सटर्नल एनवायरनमेंट के लिए है, पर जैसे ये हमें बॉडी के अंदर जाता है तब हमें ये न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है।
तो मेंटेनेंस फंक्शन हो गया। इसके लिए हमें क्या चाहिए होती है? एनर्जी। और एनर्जी हमें किस फॉर्म में मिलती है? Through the external environment in the form of food. और फूड हमारे बॉडी के अंदर जाके हमें क्या प्रोवाइड कराता है? न्यूट्रिशन। अब जो हमारे एक्सटर्नल एनवायरनमेंट है that is completely based on carbon based matter. तो जितनी भी बाहर की चीज़ें होती हैं उसमें कार्बन का जो होता है मैक्सिमम पोर्शन होता है। तो हमारा जो फूड है उसमें भी मैक्सिमम क्या होगा? कार्बन। तो जो न्यूट्रिशन है वो हमें फूड से मिलता है, जो कि अलग अलग तरीके के सब्सटेंसेस होते हैं जो बेसिकली कार्बन से बने होते हैं। अब यही कार्बन बेस्ड मैटर अलग अलग कॉम्प्लेक्सिटी में आता है, तो उसको लेने का न्यूट्रिशन जो हम लेते हैं उसके प्रोसेसेस भी अलग अलग हैं। तो जो कार्बन प्रोसेसेस हैं, कार्बन बेस्ड जो भी हम लोग न्यूट्रिशन लेते हैं, it is very complex, और इस वजह से ही न्यूट्रिशन के अलग अलग प्रोसेसेस होते हैं। तो ये हमारा पहला प्रोसेस आ गया। अब ये तो हो गया न्यूट्रिशन प्रोसेस। अब इसके आगे हम ये सोचते हैं कि ये जो अलग अलग तरीके का हमें न्यूट्रिशन मिला, ये न्यूट्रिशन हमारी बॉडी को कैसे हमारा बॉडी इसको कैसे यूटिलाइज़ करेगा। अब हमारा जो बॉडी है या फिर अलग अलग ऑर्गेनिजम्स हैं, ये अलग अलग तरह के इन्वायरमेंट से एक्सपोज्ड रहते हैं, तो इनको जो फूड मिलता है, जो न्यूट्रिशन मिलता है, वो भी अलग अलग तरीके का होता है। तो हमारी बॉडी को किसी एक पर्टिकुलर टाइप ऑफ फॉर्म में, एक पर्टिकुलर फॉर्म होता है जिसमें बॉडी उस न्यूट्रिशन को यूज़ करती है, राइट। अब हमें स्टार्च मिल गया, हमें इतनी बहुत कॉम्प्लेक्स प्रोटीन्स होते हैं, विटामिन्स होते हैं, इतनी सब कुछ चीज़ें हमें मिल गई, लेकिन हमारा बॉडी जो है उसे छोटे छोटे पार्ट्स में ब्रेक डाउन कर देता है, जिससे वो एक सिंपलर फॉर्म में कन्वर्ट हो जाए और हमारा बॉडी उसे आसानी से इनटेक कर पाए, उसे यूटिलाइज़ कर पाए, उसे एब्जॉर्ब कर पाए। तो इसके लिए बहुत सारे प्रोसेसेस होते रहते हैं। हमारा बॉडी कंटिन्यूसली इन सब चीज़ों को ब्रेक डाउन करता रहता है या उनसे दूसरी चीज़ें बनाता रहता है, जिससे कि वो जो सब्सटेंसेस हैं वो इस फॉर्म में आ जाए कि हमारे बॉडी के लिए वो सफिशेंट हो कि वो उसे यूज़ कर पाए। तो इसके लिए बहुत सारे प्रोसेस होते हैं, जिसमें से यूजुअली होता है ऑक्सीडेशन और रिडक्शन का प्रोसेस।
तो ये जो है मेनली वो प्रोसेस होते हैं जिससे या तो सब्सटेंस ब्रेकडाउन होते हैं सिंपलर फॉर्म में, या सिंपल सब्सटेंस को एक ऐसी फॉर्म दी जाती है कि हमारी बॉडी उसे ईजिली यूटिलाइज़ कर पाए। अब इसमें बेसिकली जैसे ऑक्सीडेशन से नाम से ही पता चल रहा है, हमें चाहिए होता है ऑक्सीजन। तो ऑक्सीजन का इंटेक करना for the breakdown of complex structures, उसे कहते हैं रेस्पिरेशन। तो सेल के अंदर ऑक्सीजन का इंटेक होना और सेल के अंदर जो कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर्स हैं उनका ब्रेकडाउन करना टू फॉर्म एनर्जी, जिससे कि ऐसे कंपाउंड्स पैदा हों जिससे जो सेल है उसे एब्जॉर्ब करके एनर्जी में यूटिलाइज़ कर पाए, उसकी एनर्जी यूटिलाइज़ कर पाए, उसको कहते हैं रेस्पिरेशन। तो ये आ गया एक और हमारा प्रोसेस, न्यूट्रिशन प्रोसेस के बाद आ गया हमारा रेस्पिरेशन। अब अगर ऑक्सीजन हो गया, फूड हो गया, इन सब की इनटेक की बात आ गई, तो यूनिसेलुलर और मल्टीसेलुलर हमने दो तरह के ऑर्गेनिज्म पढ़े थे। अब इन ऑर्गेनिज्म का जो इनटेक करने का प्रोसेस है वो भी काफ़ी अलग अलग होता है। फॉर एग्जांपल अगर यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है तो उसका एक सिंगल सेल है जो कि पूरे इन्वायरमेंट से एक्सपोज्ड है, तो वो ईजिली उसका पूरा सेल जो है वो चाहे ऑक्सीजन हो गया चाहे न्यूट्रिशन हो गया, वो ईजिली एब्जॉर्ब कर लेता है। पर जब मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म की बात आती है तब अब ऑक्सीजन को इंटेक करना या फूड को इंटेक करना, इसके लिए कुछ स्पेशलाइज्ड टिश्यूज़ यूज़ होते हैं। अब यही स्पेशलाइज्ड टिश्यू जो हैं वो उस ऑर्गेनिज्म के किसी पार्ट ऑफ बॉडी में प्रेजेंट होते हैं, लेकिन वो जो चीज़ें वो एब्जॉर्ब कर रहे हैं, चाहे वो ऑक्सीजन हो या कोई भी कॉम्प्लेक्स कंपाउंड हो, उसको एब्जॉर्ब करके उन्हें दूसरे अगर किसी पार्ट में यूज़ करना है, क्योंकि ब्रेकडाउन तो बॉडी के किसी भी पार्ट में हो सकता है और बॉडी के किसी भी पार्ट में उन चीज़ों की ज़रूरत पड़ सकती है। तो इसीलिए अगर वो कॉम्प्लेक्स कंपाउंड या ऑक्सीजन की ज़रूरत हमें बॉडी के किसी और पार्ट में चाहिए तो हमको एक और फंक्शन का जानना पड़ेगा नाम, वो है ट्रांसपोर्टेशन फंक्शन। तो अगला आ जाता है रेस्पिरेशन के बाद ट्रांसपोर्टेशन। तो multicellular organism, specially multicellular organisms के केस में जो ऑर्गेनिजम्स हैं उनमें स्पेशलाइज्ड टिश्यू होते हैं।
जो कि ये जो भी कॉम्प्लेक्स कंपाउंड्स या ऑक्सीजन है इनको एब्जॉर्ब करते हैं। और फिर कुछ और स्पेशलाइज्ड टिश्यूज़ होते हैं जिनसे ट्रांसपोर्टेशन होता है, और वो ट्रांसपोर्टेशन is very important क्योंकि इन सब कंपाउंड्स की ज़रूरत बॉडी के किसी भी पार्ट में पड़ सकती है। तो ट्रांसपोर्टेशन के थ्रू हर जगह ये जो कंपोनेंट्स हैं ये अवेलेबल कराए जाते हैं ताकि जो बॉडी है वो सस्टेनेबल तरीके से आगे ग्रो कर पाए और मेंटेन कर पाए अपने आप को। जैसे कि हम स्टार्टिंग से ही बात कर रहे हैं मेंटेनेंस फंक्शन की, तो ट्रांसपोर्टेशन का इसमें बहुत बड़ा रोल होता है। ओके, अब हमारे पास सारी चीज़ें अवेलेबल हो गई, पूरी बॉडी में ट्रांसपोर्टेशन हो चुका है और एनर्जी भी बन चुकी है, हम लोगों ने एनर्जी यूटिलाइज भी कर ली। पर जब भी कोई चीज़ बनती है तो उसका बाय प्रोडक्ट भी बनता है। तो ट्रांसपोर्टेशन के बाद आ जाता है फॉर्मेशन ऑफ बाय प्रोडक्ट। अब बाय प्रोडक्ट एक ऐसी चीज़ होती है जो आपकी बॉडी में यूटिलाइज हो भी सकती है और नहीं भी। फॉर एग्जांपल, अगर हमारे बॉडी में रेस्पिरेशन होता है तो carbon dioxide as a by product निकलती है, तो वो कार्बन डाइऑक्साइड जो है उसको वो एज अ वेस्ट है वहाँ पे, तो हमको वो निकालना पड़ता है। तो उसको निकालने के लिए भी जो टिश्यूज़ हैं, जो सेल्स हैं, वो फर्दर स्पेशलाइज्ड होते हैं। तो फिर ये फॉर्मेशन ऑफ बाय प्रोडक्ट हो गया। अब इनको निकालना है because they are not useful for our body, और इनका अगर एक्यूमुलेशन हो गया तो वो हमारे बॉडी के लिए पॉइजनस साबित होता है। और इसके कुछ एग्जाम्पल आ जाते हैं, जैसे आता है CO2 या फिर यूरिया, कुछ ऑर्गेनिजम्स में अमोनिया। तो ये कुछ बाय प्रोडक्ट्स हैं जो बॉडी में फॉर्म होते हैं, जिनको बॉडी से एक्सक्रीट आउट करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, क्योंकि अगर ये हमारे बॉडी में प्रेजेंट रहे और ये नहीं निकले तो ये बहुत ही पॉइजनस साबित हो सकते हैं और उससे इंडिविजुअल या ऑर्गेनिज्म की डेथ भी हो सकती है। तो फिर अगेन जो टिश्यूज़ हैं वो स्पेशलाइज्ड होते हैं और फिर अगला फंक्शन आता है एक्सक्रीशन प्रोसेस। तो ये बन गया आपका पूरा फ्लो चार्ट, और ये पूरी की पूरी कहानी जो है वो आपके उस बड़े से पैराग्राफ में लिखी हुई है under the heading what are life processes. तो ये मेंटेनेंस फंक्शन से शुरू होके एक्सक्रीशन तक जाता है। तो मेंटेनेंस फंक्शन का मतलब यही कि वो फंक्शन, वो प्रोसेसेस जिससे हमारी जो बॉडी है वो एक सस्टेनेबल फॉर्म में आगे बढ़ सके, उसमें क्या क्या चीज़ें होती हैं।
जितने भी ब्रेकडाउन होते हैं उनको कवर करने के लिए, रिकवर करने के लिए बॉडी को उसकी जगह दूसरे सेल्स आते हैं। That is the maintenance function. इसके लिए एनर्जी रिक्वायर्ड होती है जो हमें एक्सटर्नल एनवायरनमेंट से मिलती है थ्रू फूड। हमारे बॉडी के अंदर जाके इन हमारे इंटरनल एनवायरनमेंट में हम इसे बोलते हैं न्यूट्रिशन। न्यूट्रिशन जो है वो हमें कार्बन बेस्ड कॉम्प्लेक्स कंपाउंड से मिलता है जो कि काफ़ी डाइवर्स होते हैं। तो उनको एब्जॉर्ब करने का जो प्रोसेस है वो भी बहुत अलग होता है, उसे कहते हैं न्यूट्रिशन प्रोसेसेस। अब ये न्यूट्रिशन प्रोसेसेस में हमारा जो बॉडी है वो कार्बन कंपाउंड्स को अलग अलग तरीके से ब्रेक डाउन करता है जिससे हमारी बॉडी के लिए वो यूज़फुल हो जाए। तो उसके लिए ऑक्सीडेशन और रिडक्शन जैसे बहुत से प्रोसेसेस होते हैं। ये जो प्रोसेस है इनमें ज़रूरत होती है ऑक्सीजन की, O2 की। तो वो हमारी बॉडी ब्रीदिंग के थ्रू हमारी बॉडी में जाते हैं और वहाँ पर एनर्जी डेवलप होती है in the process of respiration. अब रेस्पिरेशन में हमें जितनी भी चीज़ें थी, ऑक्सीजन हो गया, जो भी था सब कुछ मिल गया, फूड में हमको कॉम्प्लेक्स कार्बन कंपाउंड्स मिल गए। लेकिन अगर वो बॉडी के किसी और पार्ट में ज़रूरी है, किसी और पार्ट में रिक्वायर्ड है, तो फिर उसका ट्रांसपोर्टेशन होगा थ्रू स्पेशलाइज्ड टिश्यू। ट्रांसपोर्टेशन हो गया, अब वहाँ पर वो यूज़ भी हो गए, तब बनते हैं बाय प्रोडक्ट। अब बाय प्रोडक्ट जो है वो हमारी बॉडी के लिए डेंजरस भी साबित हो सकते हैं, तो वो हमारी बॉडी से निकलने चाहिए। तो उसके लिए अगेन उनका ट्रांसपोर्टेशन होता है, यहाँ पे अगेन इनका यहाँ पर ट्रांसपोर्टेशन होता है और एक्सक्रीशन प्रोसेस के थ्रू वो सारे के सारे बाय प्रोडक्ट्स आपकी बॉडी से निकल जाते हैं। So this was about today's video. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ इसे लाइक करें, कमेंट बॉक्स में इसके बारे में कमेंट भी करें। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें, मैं ज़रूर आंसर करूँगी। अपने दोस्तों को शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए। This was all about today's video. आगे हम पढ़ेंगे न्यूट्रिशनल प्रोसेसेस के बारे में। सो मिलते हैं अगले वीडियो में। Till then stay safe and keep learning.